हलो श्टूडेंट्स, बेलकम तु चत्रवेधी कोचिंग क्लासेज, मैं आरेल चत्रवेधी, असेस्टेन्ट्स प्रोफेसर अपकेमेस्टरी, तो श्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में डिसकर्टन करूँगा, बंद के विखंडन के बारे में, मतला बॉंड के किलीवे कार्वन रसाइन होती है वो किसकी केमेश्टी होती है कार्वन की केमेश्टी होती है नाम सी पता लग रहा है ना कार्वन रसाइन और केमेश्टी जो कि किसकी केमेश्टी होती है कार्वन की केमेश्टी होती है और कार्वन जो अपनी बैलेंसी कंप्लीट करता है वो कौन से ब से और यह से कर सकता है और यह जो बैलेंसी कारवन अपनी कंप्रीट कर रहा है इस बंद का क्या नाम है से सायूजग बंद कोवेलेंट बंड और हम जानते हैं एक सायूजग बंद में कितने इलेक्टन होते हैं दो में रखना यह बंद किसकी निसानी होती है सैसे उजग बंद की कोवेलेंट बंद की और हम जानते हैं कि एक बंद में कितने होते हैं दो सब्सक्राइब की इस तरी नियुक्त क्यों से मतलब कर सकता है या फिर कावन दो डबन नोसे अपनी प्यलेंसी को क्कॉंप्लीट कर सकता है ठीक है ला कार्वन की कितनी बैलेंसी होती है चार बैलेंसी होती है तो इस कंडिशन में भी वह अपनी चारों बैलेंसी कंप्लीट कर सकता है दो दो डबल बॉंडों से मेरी बात आप लोग समझवा गई न तो यह बात आप अमेसा ध्यार में रखना कि जो और निक कंपाउंड होते हैं जो कार्वन की योगिक होते हैं वो अपनी चारों बैलेंसी किस से कंप्लीट करते हैं सहसें जग बंद या और्गनिक कंपाउंड के अंदर कौन सा बंद होता है से सेंजग बंद मतलब कोवेलेंट बात है अब मैं आप लोगों के सामने बंद के विखंडन के बारे में डिस्कृस्टर करूँगा तो ये बात तो आप लोगों का अच्छी तरीका समझवा गई कि बंद का विखंडन का मतलब होता है तूटना किसी चीज को तोड़ना तो य कर दो ना तो सबसे पहले मैं दोनों को लिख दिता है पहला को अपंद को ती है आप लोगों का वालम से कान विखन्डन का मिल बाता थोता है मतलब हेटोलाइटिक लिए जिए अब दियान से समझना इनकी डिफीनेशन इंके नाम से ही किलियर हो रही है इस मांस विखंडन समांस विखंडन का मतलब यह होगा बंद की इलेक्टोनों का समान रूप से वत्वारा एक मं इसे जिड़े दोनों एटम दोनों प्रमानूं एक हो रहा है हेट्रोलाइटिक के लिए इसमें क्या होता है कि सैसिंज और बंदि से जो दोनों एक्टम जुड़े होते हैं उन दोनों की बिद्धुत्रुंता दोनों की इलेक्टो नेगेटिविटी अलग अलग होती है जिसकी बज़े से एक पर तो पॉजिटिव चार्ज जाता सबसे पहले समय समय मतलब बशन एक्पर करने के लिए मैं आप लोगों के लिए एक आहीं बन होते हैं दो इलेक्टोन होते हैं और समान्स विखंडन के अंदर क्या होता है कि जिस बंदी से यह सैसी जग बंद होता है इस सैसी जग बंद से जो दोनों एटम जुड़े हुए उन दोनों की विद्धुतिंता क्या होती है समान होती है जैसे कि यह आप लोगों का सैसी जग येख्टर के दाये फोड़े संस्का की और आप अच्छी तरिका से जानते vita वह चांट का हुझा तो बंद की विद्जों के लिकुत, 2 येक तो जाएंगे तो इस तरिका से हो जाया लिए और! इसको हम वोलता है जो किया गोलते हैं कि बनने वाले है क्या गोलते हैं कि उन गो इसके पाश रहे का म hedge पहले से क्योंकि यूद्ट यक्तन होता हुक्त यूद्व मτι electron उनपडले लक्टोन और इस की किरिया सीलता रियक्father통 स्वार्ट बहुत ज्यादा होती है यह आसानी से किसी से भी reaction कर सकते हैं कोकि यहाँ पर इनके पास में कितना electron है एक electron और एक electron होने की वज़े से इनकी जो पहती होती है इनका जो नचयर होता है वो क्या होता अनुचुमकी है मतलब पेरामेगनेटिक मेरी बात आप लोगों को समझ में आगी न एक बार मैं फिर से बता देता हूँ आप लोगों के लिए समान समिकंडन को जैसा कि उसकी एडिंग से क्लियर हो रहा है समान समिकंडन मतलब जो सैसिंजर बंद से दोनों एटम जुड़े ह सकते हो जाते हैं और उन से जिस इस प्रेसीच का निर्मान होता है हम क्या को बहुत रहता है फिरी रेडिकल के следующ होथ होता है और सिंगल इलेक्ट्र प्रजेंट होने की बज़े से इसकी जो क्रिया सील्था होता है वह बहुत ज्यादा होती है इसका जो नेचर होता है वह क्या होता अनुचुम्मा की है मतलब पैरा मेगनेटिक बात मेरी आप लोगों को समझ में आ गई है अब इनके बहुत सारे एक्जम्पल हो सकते हैं एक्जम्पल में आप लोगों की सामने लिख देता है देखो एक्जम्पल की तॉर पर आप लोग ले सकते हो एक्जटू ले सकते हो अप लोग एंड्वू ले सकते हो एक्टू ले सकते हो एक्टू ले सकते हो एक्टू ले सकते हो एक्टू ले सकत इस्तिती बता दिता उं मतलब थो उसके लिए कंदिसन बता जीता आउं समान से उसके लिए। आप-समान से लिए नॉसके लिए होगा है बात आप लोके समझब कर आगए चलू ठीक बहुत अच्छी बात देखओ कंदिसनओ को लिए देता हूं आप कि एड़ेंग वही आप लोगों के लिए सवांस सवांस बिखंडंग सवांस बिखंडंग के लिए के लिए अनकूल अनकूल परिस्थितियां अनकूल परिस्थितियां सवांस बिखंडंग के लिए अनकूल परिस्थितियां मतलब इन कंडिशन में आप लोगों का कौन होगा सवांस सवांस बिखंडंग होगा मतलब वहां लाइटिक के लिए जोगा तो ध्यान में रखना इसकी जो पहली कंड तीसरी जो इसकी कंडिशन है वह गैसी आउसता मतला गैसे शेट यहां लोगों का सबर्स करना होगा तेसरी आप लोगों की जो कंडिशन है वह ए गैसी अबस्ता मतला नोल पोला स्वावेंट त Means Unip cartoons और जो इसकी चाटी कंडिसन और आक्सिजन की उपस्ति ती परोक्साइड या ऑक्सीजन की उपस्तिती अब देखो उनको मैं डिटेल से एक्समान कर देता हूँ आप लिगों के लिए तो देखो दिहान से समझना अभी मैंने समान से विखंडन के लिए क्या बोली है कि अगर से सिंज्जों बंद से जुड़े दोनों एटमों की अगर बिद्धोतिंता बराबर हुई तो उसको जो विखंडन होगा उसको हम क्या बोलेंगे समांस विंडन होगे मतलब बंद से जुड़े दोनों एटम एक एक लेक्टोल लेकर सेपरेट हो जाएगे बनने वाली इस्पीशी जोगी उसको हम क्या बोलेंगे मतलब फिरी रेडि तो दिहान में रखना जो सवान से खंड़न होते हैं वो अमिस्ता सनलाइट की पर जैंसम होते हैं ठीके रहा तीसरी कंडिशन है गैस यह बसता है गैस इस्टेट होने चाहिए ठीके रहा चौति ही यह बसता है एयग दूर्विया बिलाएक हो मतलम नॉन पोलर सॉल्वेंट हो एद्रुविया बिलायक नॉन पोलर सॉल्वेंट हम उनको बोलते हैं जिनके लिए म्यूकी वैली जीरु होती है जैसे कि मैं एक एक जंपर लेता हूं एद्रुविया बिलायक के बहुत अच्छा एक जंपर लेता हूं CCL4 ग्यान पर रखना यह आप लोगों को जो CCL4 है यह यह जो CCL4 है वह आप लिगों का कौन हो गया एद्रुविया बिलायक हो गया नॉन पोलर सॉल्वेंट हो गया क्योंकि इसके लिए म्यूकी वैल्यू कितनी होती है जीर होती है चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है बात करता हूं मैं एद्रुवियानू नॉन पूलर मॉलेक मतलब नॉन पूलर मॉलिकूल से जिनके लिए म्यूकी वैल्यू कितनी होती है जीर होती है जीर होती है मेरी बात आप लोग समझ में आगे ना और एक होती है द्रुविया द्रुव कितने होते हैं एक माइनस होता है ठीक है तो अगर बदे से जुड़े दोनों एटमों की बित्तिंता अलग अलग हुई तो उनको हम क्या बनेंगे द्रुविया नाम से लगना द्रुविया इसका मतल्ला सउ मतलब कितनील बित्तिंता मिया का मतलब sucks लिए ना चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है और जो आपकी लाश्ट कंडिसन है वह पर ऑक्सीजन की उपस्तिती ठीक है यह रियक्शन किसकी प्रिजयन समें होते हैं पर ऑक्सीजन को प्रिष्टी एक बात आप हमेशा ध्यान रखने ट्रिक बता जेता हूं आप लिए कि ज उससे हमें सब फिर रिडिकल बनते हैं एक बाद फिर से मैं आप लिए बता देता हूं अगर ऐरो पर ऐसा रियक्शन करवाती है हम तो ऐरो पर जो चीज होती है कभी टेमपरिचर ले लेते हैं ठीक है ना अगर इसी एरो पर ऐसा है सूरी का प्रिकास यह किसकी निसान होती एक यह संलाइड के प्रिस्थिति होती घर है एक आप नों होती है सूरी के प्रिकास को प्रिकास को प्रिस्थिति हैं आप लोकां कियो होता है पॉय। carbon की chemistry होती है इसलिए मैंने यहां पर H2O2 नहीं लिया R2O2 लिया है H2O2 को हम क्या बोलते है hydrogen paroxid बोलते हैं यहां पर R2O2 इसलिए लिया है क्योंकि हम organic chemistry पढ़ रहे हैं और organic chemistry किसकी chemistry होती है carbon की chemistry होती है और R alcohol group होता है आप लोग अच्छी तरीकात जानते हो carbon होता है ठीक है न तो कभी भी अगर एर उपर H2O2 लिखा मिल गया है तो आप लोग आसाली से समझ जाना कि इन से जो species यहतर की तरफ बनेगी product में वह कौन होंगे मुक्तमूलब होंगे फिरी रेडी करूंगे बात मेरी आप लोगों कुछ समझ भागे ना चला ठीक है बहुत अच्छी बात है तो यह जो मैंने condition आप लोगों को सामने बताइए वो किसकी बता यह मैंने समान से बिखंडन की मतलब हमोलाइटिक फिर से बता देता हूं आप लोगों के सामने मेंने छे condition लिखी है इन छे condition होंगा समान से बिकंडन होगा पहली condition कौन से है उच्छेता मतलब हम्टाव तीसरी condition गैसी बसता गैस इस च्छोती प्रविय कंडिशन एग द्रूबिय बिलाएक मतलब नॉन पोलर इस तरीका के अगर कंडिशन बनती है तो समझ्जा ना बहुत रियाक्शन होगी फिरी रिडिकल रियक्शन होगी चलो थीक है बहुत अच्छी बात है तो यह कंप्लीट होता है आपको का समान से खंडन अब मैं अगली हेडिन डाल देता हूं विश्मांस भी खंडन मतला है एट्रोलाइटिक के लिए उसका डिसकर्शन करते हैं चलो देख लो दूसरी अधे अप नोगों की विश्मांस भुखंडन डूसरी ऑडिए आप लोगों खीविस धिस्मांच भुखंड sommes मैं आप लोगों को सामने उद्य हों जैसे कि मैंने को लें लिए न किसको लए ये भी मतलब यह कौन है सैसे जगबंद है और इस बंदे से दो एटम जुड़े हुए आप लोगों कि ठीक है ना इस बंदे से जुड़े दो परमालों की बिद्धुतिंता क्या है अलग अलग मैं कंडिशन दोनों फूलों कर रहा हूं मैं यह मान कर चल लाँ कि माना कि एसे ज्य इस बंद से जुड़े दोनों परमानों की अगर बिद्धुतिंता अलग अलग हुई और महां पर आप बंद को को तोड़ना चाहते हो तो उसको हम क्या बोलेंगे बिस्मांस में खंडन मतलब हेट्रोलाइटिक क्लिवेज मतलब बंद के लेक्टोनों का जो बटवार होगा वो ऐसामान रूप से कैसा होगा जैसे कि मैंने ऐसे बोली है कि यह सैसे जग बंद है यह आप लोगों के लिए मै चाहे हो लेकिन अगला कोशिन आप कि बिद्धूतिंता को ज्यादा मान के चले ओ एक भी तो जयादा हो सकती है बिल्कुल हो सकती और एक ही बिद्धूतिंता बींस नगान की तरह जांगा उचया एक तो दो यह आएगए दोग हो कि Linda कि वान्टिव अ आई कार्वन पर अगर पॉजिटिव चाड़ आया आए तो उसको हम क्या बोलेंगे कार्वू कैटेंड और कार्वन पर अगर बात मेरी आप लोगों को समझ मारे ना चलो ठीक है अब इनके एक्जम्पल हो सकते हैं एक्जम्पल कौन कौन से हो सकते हैं जैसे कि आप की ओ सक्ता है C.N. हो सक्ता है HBR हो सक्ता है HI हो सकता है । औरू सारे हो सकते हैं मतलब यह हुआ कि बंद से जुड़े दोनों परमान्यों की अगर विद्धूत्रिंता अलग-अलग वह भाफर अ nessuna चलंटा तो वह कि जिसके पास में नेगेटिव चार जाएगा उसको हम कारो A9 बोलेंगे मेरी बात आप लोगो कुछ समझ भागई चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है तो देखो यह होता है आप लोगो का बिस्मांस बिखंडन के लिए कंडिशन बता देता हूं कि बाई जो बिस्मांस बिखं के लिए अंकूल परस्थितियां के लिए कि बिस्मांस बिखंडन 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 के लिए अंकूल परस्थितियां है कि इस तरीका से जाए जैसे कि बापर आप लों करता है तो यहां पर क्या लिखाता तो यांपर चो क्या कर दो nosso क्या कई तीसरी बापर कौन सी अवस्ता थी आप लिए अवस्ता सोलूसन इस्टेट रिशुची अपक्ति आप लोगों की जो कंडिसर आपो की चोंटोटी आप लोगों की ूदॉबिया वि्लायेख मतला पोलर शोर्वेंट जो पांच फिरसे में इसको एक्स्राइर कर देता हूं देखर मेने आप लोगों के लिके बाद पता कि आई है यहां पर क्या लगों मतब्लब लोगra Tomb कि द्रुबीय विलाएक पोलर सॉल्मेंट अब यह दुरुबीय का सबसे लिएक जंपल पंपल रुंता बाटर होता है आप लोग अच्छी तरीका से जानते हो कैं क्यों कि बोर सोटें कि वहुन होता है यह मतलա क्यों कोई कोई इनकी तो एसे मोलीखूल्स होंगे यह ऐसे सोलेंट होंगे उनको जो हम आप मोझे नोगी है इसलिए कभी भी आप लेको's से outta नाम किस्समें है प्लास मां और विछ माझमीने को कॉत्र कर यह इसके मतलब बनतो हो रहे हैं आई द्रूब कितने होते हैं दो ही तो होते हैं एक प्लस होता है एक माइनस होता तो बात आप लोग समझ वह चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है चौती कंडिशन कौन हो गई द्रूबी यह बिलायक मतलब पोलर सॉल्बेंट जिसका बेश्ट ए प्लस माइनस में टूरता वो कौन होते हैं सभी द्रूबी यह बहुत सारे हो सकते हैं मेरी बात आप लोगो को समझ वा गई चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है एक बात आप ध्यान में रखना जो छटी कंडिशन है वो मत रिखना उसके लिए मैंनों पहले ही बता देए कि अगर कोई भी रियक्षान के ऊपर या एरो के उपर अगर सन्लैट लिखा हुआ है या आटू ओटू लिखा है या ओटू लिखा हुआ है तो समझ जाना उससे मुक्त मूलक बनते है फ्री रेडिकल बनते हैं और बो कंडिशन ऑनली किसकी होती है समांस बिखन्डन की होती ह कि लिए हैं तो इस समांच विखण्डन के लिए के लिए किपनी कंडीशन बता है पाँचों को अच्छी तरीका से याद कर देना एक जाम कोशन इस तरीका से बंगता है कि भाई बंद का बिखंडन कितने परकारत होता है दो प्रकारब्स होता है एक समान से खंडन होता है और एक विसमान से खंडन होता है मतलब एक हमोलाइटिक लिवेज होता है एक हेटोलाइटिक के लिवेज होता है और किस तरीका से होता है वो सारी चीजे मैंने आप लोगों को सामने एक्सिलेंग करते हैं ठीके ना तो ठीक है स्टुडेंट्स आज क लेक्चर को तो मैं यहीं चाहिए रखता हम आगले लेक्चर में फिर हम आगले टॉपिक कर डिसकर्शन करेंगे ठीक आगे श्टूरेंट्स फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में धन्यवाद